नागरसिंह चौहान को बीजेपी ने लगातार पांचवी बार अपना उम्मीदवार बनाया है। कल देर शाम को इसका ऐलान किया गया। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम चर्चा करेंगे। पहले आपको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ।
थैंक यू.
अब यही सवाल है कि 120 दिन पहले आपको आपके नाम का ऐलान कर दिया गया, इसको आप कैसे देखते हैं और कितना बड़ा अवसर है आपके लिए ये इतना समय मिल जाना?
मैं भारतीय जनता पार्टी केंद्रीय नेतृत्व का और मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी का आभार व्यक्त करता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने मुझ जैसे छोटे से कार्यकर्ता पर पांचवी बार विश्वास किया है। मैं भारतीय जनता पार्टी के एक छोटे से कार्यकर्ता होने के नाते पार्टी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ और विश्वास दिलाता हूँ कि अलीराजपुर विधानसभा ऐतिहासिक मतों से कार्यकर्ता और जनता के आशीर्वाद से हम लोग जीतने वाले हैं।
केंद्र और राज्य में बीजेपी की सरकार है, डबल इंजन का एक नारा है बीजेपी का, तो किस विजन के साथ इस चुनाव में आप जा रहे हैं?
देखिए, मैं पंद्रह साल अलीराजपुर का विधायक रहा और मैंने पंद्रह सालों में जन, जो जनता की सेवा की है और कि सरकार की जितनी भी योजना है वो योजना मैं ज़मीन तक ले जाने का मेरा पूरा प्रयास पंद्रह साल में रहा है। और आज भी जब भारतीय जनता पार्टी ने मुझे टिकट दिया है, मैं कांग्रेस की जो सरकार आई थी 2018 में, जिस प्रकार उन्होंने वादे किए थे, यहाँ पर किसानों के साथ धोखा किया। वो चुनाव में आए थे उस समय उन्होंने कहा था कि एक बार कांग्रेस को जिताओ, और कांग्रेस जीत तो गई, लेकिन उनका जो वादा था कि 10 दिन में किसानों का कर्जा माफ़ करेंगे, वो किसी भी किसान का कर्जा माफ़ हुआ नहीं। दूसरा, उन्होंने एक बात और कही थी कि आठवीं फेल, दसवीं फेल, बारहवीं फेल जो बेरोज़गार बच्चे हैं उनको बेरोज़गारी भत्ता के रूप में चार हज़ार रुपये मंथली देंगे। उन्होंने एक भी बच्चे को डेढ़ साल में बेरोज़गारी भत्ता नहीं दिया। ऐसा कि ऐसा उन्होंने एक बात और कही थी, महिला समूह का कर्जा माफ। डेढ़ साल की सरकार में महिला समूह का किसी का कर्जा माफ नहीं हुआ। ती चौथा उन्होंने कहा था कि पढ़ने जो हमारे भाई बहन हैं जिनकी शादी होगी, उनकी शादी होगी तो इक्यावन हज़ार रुपये नगद देंगे। ये उन्होंने वचन पत्र में लिख के जनता के सामने गए और आज भी वो वचन पत्र मेरे पास है। और जब मैं भारतीय जनता पार्टी ने मुझे टिकट दिया है, मैं उस कांग्रेस के जो 2018 का जो वचन पत्र है एक तरफ उसको छपवाऊंगा और हमने जो 15 साल 20 साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जो काम किया है वो योजना भी हम जनता के सामने लेके जाएंगे। तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी अलीराजपुर विधानसभा से जीतेगी और मध्य प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।
2018 में आपकी और मुकेश पटेल के बीच टक्कर थी और इस बार भी वही होने की उम्मीद है, तो ये फाइट और पिछली फाइट में क्या अंतर रहने वाला है?
देखिए, चुनाव चुनाव के तरीके से होगा। जब मुकेश पटेल जब 2018 में जब चुनाव लड़ा था, उसके ऊपर जनता का कुछ भी नहीं था, वो कोरा कागज था। उन्होंने कुछ उससे पहले कुछ किया ही नहीं। मुकेश पटेल को सिर्फ लोग इसलिए जानते थे कि मौत में जाना, मैयत में जाना, उसके सिवा उसका कोई काम नहीं था। और उसी बात को लोगों को लगा कि नहीं यार, ये मुकेश पटेल हमारे गांव में आता है, मौत में बैठता है, मैयत में बैठता है, बारहवें में बैठता है, उसके कारण उसको टिकट मिला। और अब जनता उस व्यक्ति को वोट क्यों देगी कि पाँच साल विधायक रहा, उसकी एक भी उपलब्धि नहीं है। अब छोटे काम, एक टैंकर दिया उसने और कई गांव में बिजली की डीपी और खंभे लगाए, उसके सिवा कोई काम उसने नहीं किया। जब चुनाव में गया तो उसने जो वादे किए हैं वो वादा एक भी पूरा नहीं हुआ। और आज पूरी अलीराजपुर की जनता उससे सवाल कर रही है। जो मैं खड़े सवाल कर रहा हूँ ना, ये कि ये सवाल जनता भी जब चुनाव में जाएगा तो ये जनता चुनाव में ये सवाल खड़े करेगी और वो नाकाम होगा और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान होगा।
तो आपने नागर सिंह जी को सुना और उनका दावा है कि इस चुनाव के नतीजे पिछली बार के मुकाबले कुछ अलग होंगे, क्योंकि इस बार मुकेश पटेल को अपना हिसाब देना है। इस इंटरव्यू पर आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।